Hello friends, welcome back to English with Asha ma'am. आज के वीडियो में हम एक पैसेज की रीडिंग करेंगे और ये वाला पैसेज जो है वो बेस्ड है नेचर के ऊपर, यानी प्रकृति के ऊपर। तो प्रकृति से हम क्या-क्या सीखते हैं और क्या-क्या चीज़ें प्रकृति हमको देती है और साथ में सिखाती है, उसके बारे में पूरा पैसेज है। इसको पढ़ के फिर कुछ क्वेश्चन आंसर्स हैं जो कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हैं, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। आप अपनी अंडरस्टैंडिंग के अकॉर्डिंग उनको सॉल्व कर सकते हो, उसके आंसर्स भी होंगे, तो जो भी रॉन्ग आंसर होंगे एक्सप्लेनेशन के साथ दिया गया होगा, आप उसको चेक कर सकते हो और अपने जो भी आंसर है वो करेक्ट कर सकते हो। सो, आगे बढ़ने से पहले ये बता दूं कि सॉल्व्ड पैसेजेस, ये मैंने एक प्लेलिस्ट बनाई, बनाई है, आप चैनल पे जाके देख सकते हो। तो उसमें पैसेजेस हमने रीड किए हैं और हमने समझे हैं, उसके बाद क्वेश्चन आंसर्स भी हैं उनके और, अ, पूरा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हैं, उनके आंसर्स भी शेयर किए हैं। तो आप अपनी अंडरस्टैंडिंग के अकॉर्डिंग क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो और देख सकते हो कितना आपको समझ में आया है। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। Nature is our mother. Nature प्रकृति है हमारी माँ, मदर माँ। आवर फर्स्ट टीचर और हमारी पहली शिक्षिका या शिक्षक। तो प्रकृति जो है वो हमारी माँ है और हमारी पहली शिक्षिका है, शिक्षक टीचर जो हमको सिखाता है। द ग्रेटेस्ट लेसन दैट, यहाँ पे देखिए प्रकृति, इसके लिए जो प्रोनाउन यूज किया गया है वो है शी, तो इसलिए शिक्षिका ही बोलूंगी मैं यहाँ पे, और हमारी पहली शिक्षिका। The greatest lesson that she teaches us, the greatest, ये जो डिग्री है एडजेक्टिव की वो है सुपरलेटिव डिग्री। थ्री डिग्रीज होती है एडजेक्टिव की, एक होती है पॉजिटिव डिग्री, कंपैरेटिव डिग्री और superlative degree. Superlative degree that means सबसे ज्यादा, तो यहाँ पे ई एस टी लगता है, जो भी एडजेक्टिव होता है उसमें ई एस टी लग जाता है और पहले द लगता है। द ग्रेटेस्ट लेसन, सबसे बड़ा लेसन, दैट मीन्स शिक्षा, दैट she teaches अस, जो प्रकृति हमें सिखाती है, is to maintain an equilibrium, equilibrium in life. तो मेंटेन मीन्स बनाए रखना और इक्विलिब्रियम संतुलन। तो क्या है सबसे बड़ा लेसन जो हमको सिखाती है कि हमें संतुलन लाइफ में, जीवन में संतुलन बनाए रखना है।
We learn to maintain composure composure through our joys sorrows and fears. We learn to maintain, हम सीखते हैं टू मेंटेन बनाए रखने के लिए कंपोजर। नाउ कंपोजर मीन्स संयम बनाए रखना, अपने मन को शांत रखना। तो हम लोग क्या सीखते हैं? बनाए रखना संयम, संयम बनाए रखना थ्रू आवर जॉयस, जॉयस खुशी, सॉरोज दुख और फियर्स डर। तो अपने सुख में, दुख में और डर, इसके दौरान अपना मन को, अपने मन को शांत बनाए रखना और संयम बनाए रखना, ये भी हम प्रकृति से ही सीखते हैं। इन फैक्ट, वास्तव में, there are a thousand lessons that nature can teach us. In fact वास्तव में थाउजेंड मतलब हजारों लेसन्स हैं, हजारों शिक्षा है या शिक्षाएँ हैं जो कि हम प्रकृति से सीख सकते हैं या प्रकृति हमको सिखा सकता है। यहाँ लिखा है nature can teach us, that means प्रकृति हमको सिखा सकती है। Provided we look for them. Now provided means बशर्ते, तो शर्त क्या है इसमें? प्रोवाइडेड बशर्ते we look for them. Now look for, ये जो है फ्रेजल वर्ब है, इसका मतलब होता है ढूंढना। लुक फॉर ढूंढना या किसी को खोजना। तो प्रोवाइडेड बशर्ते कि हम उसको ढूंढें, आसपास खोजें, तो हम हजारों लेसन सीख सकते हैं प्रकृति से। With time a sapling grows into a full grown tree. With time समय के साथ, अ सैपलिंग, सैपलिंग मीन्स पौधा, grows into a full grown tree, पूरी तरीके से एक बड़े वृक्ष में बदल जाता है या बढ़ जाता है। Something so tiny and delicate develops into a strong tree. तो something so tiny, tiny means छोटा, डेलिकेट मीन्स कोमल, डिवेलप्स बढ़ता है, इनटू अ स्ट्रॉन्ग ट्री एक मजबूत पेड़ में बदल जाता है। तो यहाँ पे लिखा है कि with time a sapling grows into a full grown tree, समय के साथ एक छोटा सा पौधा बन जाता है एक बड़ा वृक्ष। Something so tiny and delicate develops into a strong tree, और जो पौधा जो कि बहुत छोटा और कोमल था वो बन जाता है, बदल जाता है, बढ़ जाता है किसमें? एक मजबूत पेड़ में। Capable of supporting others, capable सक्षम होना, सपोर्टिंग सहायता करना, अदर्स। तो अभी तो वो छोटा सा था, कोमल सा था, लेकिन अब वो जब बड़ा होकर स्ट्रांग बन गया, मजबूत बन गया, तो तब वो क्या करता है? सक्षम है वो दूसरों की मदद करने में, सपोर्टिंग अदर्स। अब किस तरीके से बात करिए, पेड़ बड़े होकर किसको सपोर्ट करता है? जो चिड़िया उसमें रहती हैं, और जो भी पक्षी वगैरह उसमें रहते हैं, एनिमल्स उसकी छाया में बैठते हैं, तो सपोर्ट करने लग गया, वो दूसरों की मदद करने लग गया है जब वो मजबूती हासिल कर ली उसने। तो प्रकृति हमको सिखा रही है ये। No matter how tall it grows, no matter इसका मतलब है कि इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो कितना टॉल हो गया, कितना ऊंचा हो गया। How much it may flourish, flourish means फलना फूलना, तो इससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो कितना फल फूल गया है। और how many animals and birds it may support, इससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता कि कितने जानवर, एनिमल्स जानवर, बर्ड्स चिड़िया, इट मे सपोर्ट को वो सहायता कर सकता है। Its roots are firmly buried from where it once rose. Its roots, its जो है वो प्रोनाउन है जो कि उस पेड़ की जड़ें, आर फर्मली बेरिड, फर्मली मजबूती से, और बी यू आर वाई इसको हम बोलते हैं बेरी, और आई ई डी लग गया पास्ट टेंस दिखाने के लिए, तो बेरिड हो गया गड़ा हुआ। तो फर्मली गड़ा हुआ, जुड़ा हुआ, मजबूती से जुड़ा रहता है, from where it once rose. Now ये जो रोज है ये राइज का पास्ट टेंस है, सेकेंड फॉर्म ऑफ वर्ब है, राइज, रोज, रिजन। ठीक है, तो रोज क्या हो गया, बढ़ना या ऊपर उठना। तो वो कभी भी भागता नहीं है अपनी जड़ों से दूर, वो मजबूती से जुड़ा रहता है जहां से वो एक बार आगे बढ़ा था। तो अभी एक बार फिर से पढ़ेंगे क्योंकि इंपॉर्टेंट लाइन है। No matter how tall it grows, how much it may flourish, और how many animals and birds it may support, its roots are firmly buried from where it once rose. तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कितना वो टॉल हो जाए, ऊंचा हो जाए, या वो कितना फल फूल जाए, या कितने जानवर और चिड़िया को वो सपोर्ट करे, सहायता करे। उसकी जो जड़ें होती हैं वो हमेशा मजबूती से जुड़ी रहती हैं जहां से वो एक बार आगे बढ़ा था। दैट्स अ लेसन. तो ये हमारे लिए एक शिक्षा है। टू कीप आवर सेल्स ग्राउंडेड, कि हम अपने आप को रखें, आवर सेल्स अपने आप को रखें ग्राउंडेड। नाउ ग्राउंडेड मीन्स जुड़ा हुआ अपनी जड़ों से, ग्राउंडेड रखें। Respect and embrace our roots, respect करें, सम्मान करें और एम्ब्रेस आवर रूट्स, अपनाएं अपनी जड़ों को। And give something back to those humble beginnings, और दे कुछ चीज वापस उन हम्बल बिगिनिंग्स। ये एक फ्रेज है जिसका मतलब होता है कि जहाँ से हम आए हैं हम्बल मीन्स साधारण सा। तो इसको हम बोल सकते हैं कि starting out small and then growing over time कि हमने शुरुआत तो की छोटे छोटे तरीके से शुरुआत की। पहले तो हम छोटे थे और समय के साथ हमने सफलता हासिल करी। तो हम्बल बिगनिंग्स जो हमने, हमारी शुरुआत थी एक छोटे से स्केल से और अब हम बहुत बड़े हो गए तो हम्बल बिगनिंग्स को भूलना नहीं है। वही हमारी रूट्स हैं, वही हमारी जड़ें हैं। To give something back to those humble beginnings that nurtured us into who we are तो नर्चर मतलब पालन पोषण करना, भरण पोषण करना, जब हमको पनपने के लिए वो वाली फैसिलिटीज़ चाहिए तो उस टाइम पे जो हमारा भरण पोषण करता है तो that nurtured तो जिन जड़ों ने हमारा भरण पोषण किया into who we are into means जैसे हम आज हैं तो उतना आगे बढ़ने में जहाँ से हमको मदद मिली है, जहाँ से हमारी शुरुआत हुई है, उन बिगनिंग्स को, उन साधारण सी शुरुआत को हमको भूलना नहीं है। ये भी प्रकृति हमको सिखाती है, चाहे जितने बड़े हो जाए, चाहे जितनी शोहरत, पैसा आ जाए हमारे पास, लेकिन फिर भी हमको अपनी जड़ों से जुड़े रहना चाहिए। हमें घमंड नहीं करना चाहिए और उस, हमें बिल्कुल भी ईगो और प्राइड नहीं आना चाहिए। तो ये कहने का मतलब है प्रकृति हमको ये भी सिखाती है। अब नेक्स्ट मैसेज है then there is the message of peaceful coexistence फिर एक और जो मैसेज है, शिक्षा है, संदेश है जो प्रकृति हमको दे रही है, वो है पीसफुल शांतिपूर्ण को एग्जिस्टेंस now coexistence means सह अस्तित्व मतलब कि हमारा अस्तित्व तो है, आसपास जो चीजें हैं उनको भी हमको सुरक्षित रखना है। तो को एग्जिस्ट मतलब साथ साथ ही हमको आगे बढ़ना है, शांतिपूर्ण और साथ साथ मौजूदगी। तो there is the message of peaceful coexistence अब यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमास में लिखा है I am because we are मैं हूँ क्योंकि हम हैं। तो दूसरे लोगों की वजह से भी हम हैं। और यहाँ पे सिर्फ ह्यूमंस की बात नहीं गई है, औरों की भी है, जैसे कि भगवान ने प्रकृति को बनाया है, प्रकृति में हम भी हैं, पेड़ पौधे भी हैं, जीव जंतु भी हैं, सब कुछ है, हवा पानी। I am because we are, मैं हूँ क्योंकि हम हैं। तो यही होता है peaceful coexistence. Nature provides every creature a chance to exist. Nature प्रकृति प्रोवाइड्स देती है, प्रदान करती है, एवरी क्रीचर हर एक जीव को अ चांस एक मौका टू एग्जिस्ट। तो एग्जिस्ट मतलब अस्तित्व में रहने का। However the existence of one creature or being depends on the existence of the other. However हालांकि एग्जिस्टेंस अस्तित्व एक जीव का और बीइंग, यहाँ पे बीइंग मतलब जीव जंतुओं का, डिपेंड्स डिपेंड करता है, निर्भर करता है on the existence of the other, दूसरे के अस्तित्व पर।
इससे पता लगता है कि हम एक दूसरे पर कितने इंटरडिपेंडेंट हैं, निर्भर करते हैं। दी टाइगर, अब एग्जाम्पल दिया गया है, the tiger eats the antelope. Tiger eats खाता है एंटीलोप, एंटीलोप बारहसिंगा, तो उसको खा लेता है। Without the antelope the tiger won't survive. तो एंटीलोप मीन्स जानवरों जिनको जो टाइगर है वो खाता है, तो विदाउट एंटीलोप बारहसिंगा के बगैर टाइगर वुडंट सर्वाइव, टाइगर जो है वो जीवित नहीं रह पाएगा और जीवित नहीं रह पाता। लाइकवाइज इसी तरह without tigers the over abundance abundance of antelopes would cause them to starve to death. अब ये बोल रहे हैं कि लाइकवाइज इसी तरीके से विदाउट टाइगर्स, अगर टाइगर्स नहीं होते तो तब क्या होता, एंटीलोप की संख्या बढ़ती जाती। Over abundance, abundance means large quantity, बड़ी मात्रा, तो क्या हो जाता, एंटीलोप बहुत मात्रा में बढ़ जाते। It would cause them to starve to death. Now starve means भूखा। तो जब एंटीलोप्स की संख्या बहुत बढ़ जाएगी, बारहसिंगा की संख्या बहुत बढ़ जाएगी, तो उनके लिए भी भोजन जो है वो तो लिमिटेड है, वो प्रोवाइड नहीं हो पाएगा और उन वो भी भूखे मर जाएँगे। तो इसलिए प्रकृति ने ये नियम बनाया हुआ है कि एक जीव दूसरे जीव पर निर्भर है, वो किसी और पर निर्भर है, तो इस तरीके से फूड चेन चलती रहती है। इंटरडिपेंडेंट, एक दूसरे पर हम लोग हैं, तो प्रकृति हमको ये भी सिखाती है। I wonder if you have noticed that when birds or squirrels see a predator. तो I wonder एक एक्सप्रेशन है, ये तब यूज किया जाता है जब हमको कोई डाउट हो, ठीक है, to have doubt on something. तो जब हमको कोई डाउट हो तो तब हम ये एक्सप्रेशन यूज कर सकते हैं। When you ask for someone's opinion और इंफॉर्मेशन, तो जैसे अगर आपको किसी से कोई इंफॉर्मेशन या उनका ओपिनियन चाहिए, ठीक है, तो आप ऐसे बोल सकते हो I wonder whether you know about it, ठीक है, तो आप उनसे ओपिनियन मांग रहे हो या इंफॉर्मेशन कुछ आपको किसी चीज़ की जानकारी चाहिए, तो तब आप ये एक्सप्रेशन यूज कर सकते हो। अब यहाँ पे जो है पैसेज लिखा है वो कह रहा है I wonder if you have noticed, मुझे डाउट है अगर आपने नोटिस किया हो, आपके नोटिस में ये आया हो, दैट व्हेन बर्ड्स और स्क्विरल्स, बर्ड्स चिड़िया और स्क्विरल्स गिलहरी, स्क्विरल्स गिलहरी, सी अ प्रेडिटर। और प्रेडिटर कौन होता है? हिंसक जानवर, जो कि दूसरे जानवरों को मार के अपनी भूख मिटाता है। तो व्हेन बर्ड्स और स्क्विरल्स सी अ प्रेडिटर, जब ये चिड़िया या गिलहरी अगर प्रेडिटर को देखती हैं, हिंसक जानवर को देखती हैं, दे गिव आउट, एन अलार्म कॉल तो वो क्या करती हैं? गिव आउट मीन्स देती हैं एक अलार्म कॉल ज़ोर से चिल्लाती हैं। तो ये अलार्म कॉल हो गया to to their fellow creatures अपने फेलो मीन्स साथी जीव जंतुओं को। तो बर्ड्स भी चिल्लाती हैं स्क्विरल्स भी ज़ोर से आवाज़ करती हैं तो ये नेचर ने ही इस तरीके से नियम बनाया है कि जब वो कोई प्रेडेटर को देखती हैं तो वो कोई आवाज़ें निकालती हैं। Fellow creatures of the lurking dangers lurking means छिपा हुआ और डेंजर खतरा। तो जो छिपा हुआ खतरा है कि प्रेडेटर आ गया है, उनको आगाह करने के लिए वो भी कुछ चिल्लाती हैं बर्ड्स और स्क्विरल्स अपने दोस्तों को आगाह करने के लिए। They put themselves in danger अब जब उन्होंने आवाज़ निकाल दी तो जो प्रेडेटर है, जिन्होंने उनको देख लिया है तो उन्होंने अपनी जान तो खतरे में डाल दी, है ना? तो यहाँ पे लिखा हुआ है they put themselves in danger अपने आप को खतरे में डाल देती हैं to save the lives of other दूसरी लाइफ्स को बचाने के लिए या दूसरे जीव जंतुओं की लाइफ को बचाने के लिए। अब नेक्स्ट बताया है कि the snow melts in the warmth of spring snow बर्फ़ मेल्ट पिघल जाती है किसकी गर्मी में? स्प्रिंग। स्प्रिंग भी एक सीज़न है, वसंत। तो वसंत की गर्मी में क्या होता है? जो ठंड में बर्फ़ पड़ी थी, वो पिघल जाती है। To give birth to fresh green leaves और गिव बर्थ जन्म देने के लिए नए नए ग्रीन पौधों को, पेड़ पौधों को। तो यहाँ कहा गया है कि सीज़न में भी बदलाव आता है। एक सीज़न खत्म होता है, विंटर खत्म हुआ, स्प्रिंग आया, स्प्रिंग तो उसमें क्या होता है? फ्रेश पत्तियाँ आती है। उसके बाद पतझड़ आता है। In autumn these leaves age into shades of gold. अब ऑटम में क्या होता है? यही वाले पत्ते जो ग्रीन थे, वसंत के सीज़न में ये ग्रीन थे, अब ये कैसे हो जाते हैं? दीज लीव्स एज. एज का हुआ कि उम्र के साथ साथ या समय, टाइम के साथ साथ, टाइम के बीतने के साथ साथ ये वाले जो पत्ते हैं ग्रीन से change into the shades of gold. अब ये भी कैसे हो जाते हैं? गोल्डन कलर के। Only to be buried in the cold grave of winter. Only to be buried, that means अब ये गोल्डन कलर के हो गए, सुनहरे रंग के, और फिर ये गड़ जाते हैं या बेरिड तो हो गया ज़मीन के नीचे धंस जाना, ज़मीन के नीचे गड़ जाना, तो बेरिड मतलब दब जाना in the cold grave of winter. तो grave of winter that means अब विंटर आ गया, शीत मौसम आ गया, सर्दी का मौसम आ गया, तो उसमें भी ये दब जाते हैं। Cold grave of winter. Change is inevitable. तो यहाँ पे बताने का मतलब ये है कि प्रकृति में सीजन्स, मौसम बदलते रहते हैं। चेंज इज इनएविटेबल. इनएविटेबल इसका मतलब होता है कि जिसको होना है, मतलब जो होकर ही रहेगा, जो अवश्य ही होकर रहेगा, जिसको टाला नहीं जा सकता। इनएविटेबल, जिसको टाला नहीं जा सकता। अब बताइए, क्या हम सीजन्स के बदलाव को रोक सकते हैं? समय को चलने से रोक सकते हैं? नहीं, ये चीज़ें इनएविटेबल होती हैं, इनको अवश्य होना ही है, इनको रोका नहीं जा सकता। तो चेंज जो है, बार बार बदलाव आता रहना, ये तो इनएविटेबल है, ये तो इसको अवश्य ही होना है। The sooner we embrace this the better it is for us. The sooner, जितनी जल्दी हम इसको अपना लें, इस ज्ञान को, और the better it is for us, उतना ही अच्छा होगा ये हमारे लिए। तो जितनी जल्दी हम इसको अपना लें कि चेंज जो है वो तो होकर ही रहेगा, उतना ही अच्छा हमारे लिए होगा। We must also understand that even in pain there is growth. और हमको ये भी समझना है कि इवन इन पेन, दर्द में भी देयर इज ग्रोथ, एक बढ़ोतरी है। अब किस तरीके से? If you cut a hole in the tree it will grow around it. तो अगर आप एक छेद बना देते हो ट्री में, काटते हो और उसमें एक छेद बन जाता है, तो फिर भी क्या होता है, ग्रोथ तो हो जाती है, फिर से नए पत्ते आ जाते हैं। कुछ टाइम तक ठीक है, थोड़ा वो सूखा पड़ जाएगा, लेकिन उसके बाद क्या होगा, फिर से नए पत्ते आ जाएंगे। It will grow around it. No matter what may come in its way, a river will continue to flow. अब ये प्रकृति से एग्जाम्पल हमको दे रहे हैं कि नो मैटर, इससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता, या चाहे कोई भी, no matter what may come in its way, no matter, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि क्या चीजें उसके रास्ते में आती हैं। एक नदी जो है विल कंटिन्यू टू फ्लो, वो तो बहती रहेगी। नदी बह रही है, उसके रास्ते में पत्थर चट्टाने ये आ रही है, लेकिन फिर भी वो बहती रहती है, बहना नहीं छोड़ती है। Similarly no matter what grief may break your heart, इसी तरह से no matter what grief may break your heart, grief मतलब दुख, तो ये भी कोई फर्क नहीं पड़ता कि कौन सा दुख आपका दिल तोड़ दे। Nature teaches us that life goes on. प्रकृति हमें ये सिखाती है कि जो जिंदगी है वो चलती ही रहती है, गोज ऑन, चलती रहती है। मुसीबतें भी आती हैं, टल जाती हैं, और समय का चक्र तो चलता ही रहता है। तो प्रकृति हमें बहुत सारी चीजें सिखाती है, उसमें ये भी है दैट लाइफ गोज ऑन, जीवन चलता ही रहता है। Keep in mind, life isn't about making lists and trying to be one step ahead of others. Keep in mind, अपने दिमाग में ये बिठा के रखिए कि जीवन जो है वो सिर्फ लिस्ट बनाने के लिए नहीं है, Isn't about making list कि हम लिस्ट बनाते रहें कि अब ये काम है, अब ये करना है, ये हासिल करना है, वो हासिल करना है and trying to be one step ahead of others और दूसरों से आगे बढ़ने की कोशिश करते रहें। वन स्टेप मतलब कि एक कदम आगे दूसरों से रहे, उसके लिए हम ज़िंदगी भर तैयारी करते रहें कि अब मैं पीछे ना छूट जाऊँ किसी और से, मुझे तो उनसे आगे बढ़ना है। तो कीप इन माइंड ये भी ध्यान में रखिए कि ज़िंदगी सिर्फ लिस्ट बनाने के लिए नहीं है और ये नहीं है कि आप दूसरों से बस आगे रहें, इस दौड़ में बस भागते रहें। लाइफ इज टू लिव, जिंदगी जीने के लिए है, to live. Take a break, तो एक ब्रेक लीजिए जिंदगी से, ठीक है, तो थोड़ा आराम भी कीजिए। Stop being a workaholic. Workaholic, देखिए ये जो है वर्ड, इसका मतलब है कि जो लोग काम में डूबे ही रहते हैं उनको बोलते हैं वर्कहोलिक। एक होता है इसी का सेम टाइप का वर्ड है एल्कोहलिक, जो कि हमेशा ड्रिंक करते रहते हैं। एक और तरीके का वर्ड आप बना सकते हो शॉपहोलिक, जो शॉपिंग करने का जो जिनको बहुत शौक होता है उनको बोलते हैं शॉपहोलिक, मतलब जिसकी लत पड़ जाती है। तो वर्कहोलिक जो सिर्फ काम में डूबे रहते हैं। तो ये कह रहे हैं कि टेक अ ब्रेक, थोड़ा ब्रेक भी लीजिए, थोड़ा आराम दीजिए अपने आप को। स्टॉप बीइंग अ वर्कहोलिक, हमेशा काम में डूबे रहना बंद करो। And smell the roses. Smell the roses यहाँ कहने का मतलब है कि अपने लिए भी टाइम निकालो, प्रकृति को निहारो, जो रोजेज दैट मीन्स गुलाब के फूल को स्मेल करो, प्रकृति ने कितनी अच्छी खुशबू है वो देखो। Do whatever makes you feel happy, और वो चीज़ करो जो आपको खुशी प्रदान करती है। And most of all spend some time with nature, और सबसे ज़रूरी तो ये है कि आप टाइम निकालो और कुछ समय बिताओ विद नेचर, प्रकृति के साथ, to pick up invaluable lessons. Invaluable means अमूल्य या प्राइसलेस, जिसका कोई मूल्य नहीं है। तो ऐसी शिक्षा को लेने के लिए, ग्रहण करने के लिए भी प्रकृति की गोद में थोड़ी देर बैठ के तो देखो, आपको बहुत कुछ सीखने के लिए मिलेगा। तो आज ही के लेसन में जैसे हमने बहुत कुछ सीख लिया है, ये आप दोबारा से एक बार देखेंगे और समझेंगे तो आपको पूरा समझ में आ जाएगा कि प्रकृति हमको कितना कुछ सिखाती है। अब फ्रेंड्स आपके साथ क्वेश्चंस शेयर कर रही हूँ, आप इसका हो सके तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो और अपना आंसर देखिए, मैच करता है। एक्सप्लेनेशन भी दी गई है, ये फर्स्ट क्वेश्चन है, साथ साथ आंसर्स भी दिए हैं, आप देख सकते हैं द आंसर। फिर थर्ड, फोर्थ, आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो और पॉज करके भी एक बार पढ़ सकते हो और क्या आप आंसर सोचते हो और क्या आंसर है इसका वो मैच कर सकते हो। अगर कोई डाउट है तो यहीं पे रेक्टिफाई हो जाएगा, क्लैरिफाई भी हो जाएगा। And question number six, seven, eight and nine.
और इसका ये आंसर है। I hope friends आज जो प्रकृति से हम लोगों ने ये लेसन सीखे हैं तो आपको ये अच्छे लगे होंगे और ये वीडियो से भी कुछ ना कुछ ज़रूर सीखा होगा। If you have like the video please don't forget to like, share and subscribe. And thank you everybody for watching. See you next time.